जैविक खेती में हम अनाज की फसलों जैसे बासमती धान या धान या गेहूँ या अनाज दाल वाली फसलें या तिलहन फसलें, गन्ना, चीनी, कपास और जो अन्य किसी भी फसल, मसाले वाली फसलें, सब्जियाँ, फल, कॉफ़ी, चाय और इन इनके उत्पादित जो हमारे वैल्यू एडेड प्रोडक्ट्स हैं, जो मूल्य संवर्धित उत्पाद हैं, उनको भी हम जैविक विधि द्वारा उत्पादित कर सकते हैं। जैविक खेती पर जो आधुनिक अनुसंधान हो रहे हैं, उनमें सबसे पहले हमें देखा जा, देख रहे हैं, टेस्ट कर रहे हैं कि जो फसलों की उत्पादकता है उसमें कितनी गिरावट आ रही है। फसलों की उत्पादकता में ऐसा पाया गया है कि लगभग 25 से 30 प्रतिशत कम उपज हमें जैविक खेती में मिलती है। और दूसरा जो क्वालिटी है, प्रोड्यूस की जो क्वालिटी है, उस पर भी रिसर्च चल रही है, क्या जैविक खेती से हमें बेहतर उत्पाद मिलता है। तो ये आधुनिक समय में खास करके जो उत्पादकता और गुणवत्ता है जो हमारे उत्पाद की, उस पर विशेष बल दिया जा रहा है। जैसा कि जैविक खेती के बारे में हम जानते हैं, इसमें रोज़गार की प्रबल प्रबल संभावनाएं हैं और ख़ास करके इसके उत्पादन में और प्रोसेसिंग में और इसकी मार्केटिंग में। उत्पादन का मतलब है जब हम जैविक उत्पादन करते हैं तो वहाँ पर हमारे युवा शामिल हो सकते हैं, क्योंकि अंत में उनको अच्छी इनकम, अच्छी आमदनी मिलने वाली है। साथ ही मार्केटिंग में आजकल युवा आ सकते हैं, एक जगह से प्रोडक्ट लेके दूसरी जगह पर आप बेच सकते हैं, अगर वो प्रमाणित प्रोडक्ट है तो इसमें बड़ा अच्छा स्कोप है। आजकल हिमाचल प्रदेश में जैविक सेब हो रहा है पैदा, या नाशपाती है या अन्य फल हैं, उनको आप वहाँ से ला के जो प्रमाणित प्रोडक्ट है दिल्ली में या किसी अन्य बड़े मेट्रो शहर में बेच सकते हैं और उससे आप मार्जिन या लाभ कमा सकते हैं।